हेलो दोस्तो, स्वागत है आईरवेडिक टिप्स्विट शिवानी में दोस्तो, आज हम बात करेंगे अपने चेहरे से होली के रंगों को आसानी से कैसे छुड़ाएं दोस्तो, ज़्यादत तर लोग रंगों से होली खेलना पसंद करते हैं वहीं होली खिलने में इस्तिमाल होने वाली रंग काफी नुकसान देह होते हैं मगर होली खिलने में लोग इतने मगन हो जाते हैं कि वो इन रंगों से अपनी तच्चा की रख्षा करना भूल जाते हैं तो आईए जानते हैं कुछ ऐसे नुस्कों के बारे में जिससे आप अपने चेहरे का रंग आसानी से साफ कर सकते हैं दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि मेरी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और जो बैल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों केले का फेस पैक केले के फेस पैक की मदद से आपकी तवचा से रंग आसानी से साफ हो जाएगा और आपके चेहरे का निखार आ जाएगा आपको केले को अच्छे से मैश करना है और उसमें आदा चम्मच नीवू का रस मिलाना है उसके बाद अपने चेहरे को साफ पानी से धोले और फेस पर ये पैक लगा ले इस पैक को 15 मिनट तक अपने चेहरे पर लगा रहनेते जब ये सूख जाए तो अपने चेहरे को गीला कर ले और कुछ देर तक इसे चेहरे पर अच्छे से रगड़े और फिर इसे साफ कर दे बेसन का फेस पैक बेसन फेस पैक चेहरे के लिए सबसे अच्छा फेस पैक है इस face pack की मदज से आपको ना केबल चहरे में लगे होली के रंगों से राहत मिलेगी बलकि इस face pack की मदज से आपके चहरे में नमी भी बनी रहेगी आपको बस एक चमच बेसन में एक चमच दही मिलाना है फिर इस face pack को अपने चहरे पर अच्छे से लगा ले वहीं आपको लगे कि ये सूख गया है तो इसे साफ कर ले अगर आपके पास दही नहीं है तो आप नीबू या दूर मिला कर भी face pack बना सकते हैं लेकिन कभी भी बेसन में पानी मिला कर face pack ना बनाए मुलतानी मिट्टी का face pack रंगों की बेज़े से अगर आपके चहरे पर किसी तरह के दाने हो गए हैं तो आप मुलतानी मिट्टी के face pack की मदद से इन दानों से निजात पा सकते हैं आपको बस मुलतानी मिट्टी में कुछ बूने गुलाब जल्की और थोड़ा सा पानी मिलाना है फिर इस pack को अपने चहरे पर 10 मिनट तक लगाएं और इसे सूख जाने दें इसके बाद इसे पानी की मदद से साफ कर दें इस face pack की मदद से आपके चहरे को थंड़क मिलेगी और आपके चहरे को रंगों से जो नुकसान पहुँचा होगा वह भी कम हो जाएगा दाल का face pack किसी भी दाल को पीस कर आप उसे एक स्क्रब की तरह भी इस्तिमाल कर सकते हैं बस आपको एक रात पहले दाल को भिगोना होगा और अगले दिन उसमें दूद मिलाकर उसका पेस्ट तयार कर लें इस face pack को कुछ देर तक लगा रखें और फिर साफ कर दे शहद का face pack शहद का face pack तयार करने के लिए आपको शहद में नीबू का रस मिलाना होगा फिर इन दौनों चीजों से तयार हुए पेस्ट को अपने चहरे पर लगा लें 10 मिनट के बाद इसे हलकी गर्म पानी से साफ कर लें इन में से आप कोई भी नुस्का ट्राइ कर सकते हैं ये है आपके लिए बहुत फायदिमंद है और ये नुस्की ट्राइ करने से आपकी चहरी का रंग आसानी से उतर जाएगा धन्यवाद